जीवन है तो समस्याएं हैं. अगर समस्याएं खतम हो गई हैं, तो समझ लीजे कि शाइद जीवन ही खत्म हो गया है. मैं हूँ वे नहीं आपके साहरे सुनाती हो आपको मनोज की कहानी. परिशान रहता था, बड़ी सारी समस्याओं उससलों लगता था कि क्या करूँ मैं मेरी जीवन का एक के बाद एक समस्या है एक खतम होती नहीं कि दूसरी आ जाती कभी घर की परिशानी, कभी बच्चों की टेंशन कभी परिवार में आपस में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है कभी नौकरी की टेंशन, काम की टेंशन तो कभी फिनांशल प्रॉब्लम, क्या करूँ समझ नहीं आगा था, काफी बनों से बहुत परिशान था अपने एक दोस्त से अकसर ये सारी बातें शेयर किया करता था, उसके दोस्त नहीं बताये कि हमारे शहर में एक महात्मा आए है ये इनके बारे में कहा जाता है कि वो हर किसी की समस्याओं को समाधान दे देते हैं क्यों नहीं तुम उनसे जाकर मिलते बहुत उम्मीद लेकर मनोज उनके पास मोचा और बहुत बहुत जाकर उसने देखा ये सब कुछ सुनने के वाद महात्मा छी में नहीं कैं तो उनने कैसे मना कर सकता था provide इसनने फबाठां करेद गया तब तुम सो जाना, बस इतना ही करना है तुमें, उससे लगा कौन सी बड़ी बात है, रात होते ही उट बैठ जाएंगे, मैं सो जाओंगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, रात भर परिशान होता रहा मनोज, क्योंकि एक उट को बिठाता था, तो दूसरा खड़ा हो जाता था, महात्मा जी से मिला, महात्मा जी ने बोला, कैसी गुज़ी रात, अच्छे से सोए, उन्होंने पूछा क्यों, इसने बता दी फिर सारी बात, कि भाई, आपके सारे उट एक साथ बैठने को तयार कहां थे, एक बैठता था, तो दूसरा खड़ा हो जाता था, अभी जिसको बिठा के आयों, वो खड़ा हो जाएगा, कुछ उट ऐसे थे, लाग कोशिश करने पर नहीं बैठ रहे थे, कुछ खुदी बैठ जा रहे थे, वगयरा वगयरा, महात्मा जी ने कहा, यह जीवन की समस्याओं की तरह होते हैं, हर समस्या अपना निश्चित समय लेकर आती है कब उसे खत्म होना है, वो हो जाएगी, कुछ समस्याओं आपको लगेगा आपके हल करने से खत्म हो गएगी, कुछ समस्याओं खुदी खत्म हो जाएगी, कुछ समस्याओं ऐसी होगी, कि जिनके लिए आप हल ढूंड रहे होगे, ढूंड रहे होगे, नहीं मिलेगा, और एक दिन वो स्वता ही solve हो जाएंगी क्योंकि life है जीवन है तो समस्याई चलती रहेंगी परना शायद इस जिंदगी को जीने का इतना मज़ा भी हमें नहीं आ पाएगा मैं हूँ विनी आपके साथ झाल